फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने बल्ब को, ट्यूबलाइट को या फिर अपने ceiling fan को रिमोट से ऑन ऑफ कैसे कर सकते हैं, वो भी मात्र सौ रुपये में। तो करना कुछ भी नहीं है, छोटा सा वीडियो है, बहुत ही यूजफुल आपको नॉलेज मिलेगी इसमें। मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा किस तरीके से हम रिमोट से अपने बल्ब को ऑन ऑफ करेंगे और इसके अलावा हम ceiling fan में भी इस आइटम को लगा सकते हैं। तो करना कुछ भी नहीं है, वीडियो पूरा देखें, काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलेगी और आप भी अपने नॉर्मल फैन में इस डिवाइस को लगाएं और उससे के बाद आप अपने रिमोट से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा ये भी है कि आप चाहे किसी भी रिमोट से इसको ऑन ऑफ कर पाएंगे, बहुत ही आसान है। तो दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Technicalsamay. अगर आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखें, ये हमारे पास एक स्मार्ट होल्डर है, इस ये नॉर्मल होल्डर नहीं है। आप देख सकते हैं इसमें I R लगा हुआ है जो कि रिमोट से काम करता है। आप यहाँ देखें, हम इसके वायर इसमें डायरेक्ट लगा रहे हैं, इसमें डायरेक्ट करंट आ रहा है और आपको बताएंगे किस तरीके से ये वर्क करेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमने ऑफलाइन परचेज किया है मात्र सौ रुपये का और मैं इसके ऑनलाइन लिंक डालने की कोशिश करूँगा। हो सकता है वहाँ पर इसकी रेट कम ज़्यादा हो। तो आप यहाँ देखें, मैं इसके वायर लगा देता हूँ और इस तरीके से ये स्विच ऑन है इसका, इसमें लाइट आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे कि पावर का कोई भी स्विच ऑन करेंगे, देखें ये ऑफ ऑन हो जाएगा, किसी भी स्विच से ऑन ऑफ हो जाएगा। और ये भी है कि इसके अलावा आप किसी भी रिमोट से, वो चाहे एसी का हो, टीवी का हो या फिर किसी भी आइटम का हो, उससे ये काम करेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे मैं इसका कोई भी स्विच दबा रहा हूँ तो ये ऑन ऑफ हो रहा है। यहाँ पर अब मैंने इसमें सौ वाट का बल्ब लगाया है। तो हम क्या करेंगे, अगर आप चाहें तो इसको, इसकी जो पीसीबी है उसको निकाल कर पंखा जो होता है उसकी कैप जो होती है उसके अंदर रख सकते हैं और इसके कनेक्शन कर सकते हैं ceiling fan में। तो ceiling fan भी इसी तरीके से वर्क करेगा। तो इसमें क्या दिक्कत क्या होता है, मतलब कनेक्शन कैसे करना है आपको, ये तार तो आपको सीलिंग रोज में लगा देनी है जहाँ से पंखे में लाइट आ रही है वहाँ पर लगा दें। और इसके अंदर जो होल्डर में आप चाहे तो कनेक्टर लगा के निकाल सकते हैं वायर, या फिर इसके होल्डर के पीछे दो वायर लगे हुए हैं वहाँ से दो तार लेकर ceiling fan में लगा दें। जब इसमें करंट आएगा तो ceiling fan ऑटोमेटिक चल जाएगा रिमोट से। इसी तरीके से आप इसको ट्यूबलाइट में भी लगा सकते हैं और इसकी पीसीबी को बाहर निकाल लीजिए, छोटी सी जगह लेगी तो इसको आप कैप के अंदर रख सकते हैं, होल्डर को बचा लीजिए, होल्डर आपका वैसे काम में जाएगा। और इसकी पीसीबी आप ceiling fan में लगा सकते हैं या फिर आप ट्यूबलाइट में भी इसको यूज ले सकते हैं। तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। इस तरीके से आप अपने नॉर्मल फ़ैन को रिमोट वाला फ़ैन कर सकते हैं, ट्यूबलाइट को या फिर बल्ब को रिमोट से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी सवाल हो तो कमेंट ज़रूर करें और हमें ज़रूर बताएं।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा, मैंने आपको ये स्मार्ट जो होल्डर है ये आपको बताया कि इससे हम रिमोट से इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा इसके जो ये दो वायर हैं इनको हम लाइट में लगा दें और इसमें से दो जो ये वायर हैं होल्डर के, इसमें हम कनेक्टर भी लगा सकते हैं, या फिर इसके अंदर से जो ये वायर लगे हुए हैं वहाँ से दो तार निकाल कर पंखे में या फिर आप अपनी ट्यूबलाइट में लगा सकते हैं इसको, और इसको सीलिंग रोज की जगह लगा दें। उसके बाद क्या है कि आप अपने रिमोट से ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके अलावा स्विच से भी ऑन ऑफ हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों, अगर आपको ये डिवाइस अच्छा लगा तो कमेंट करके बताएं, और अगर आपको परचेज करना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से इसको परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे ऐसे डिवाइस आते हैं जिनमें इसमें तो एक ही पॉइंट काम करेगा, लेकिन ऐसे भी आते हैं कि आप उसको बोर्ड में के अंदर लगा दें और उसमें तीन से चार पॉइंट आप रिमोट से ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।